नमस्कार दोस्तों। दोस्तों एक्सिस बैंक का एक क्रेडिट कार्ड आता है जिसकी एयरटेल के साथ टाई अप है और ये क्रेडिट कार्ड बाकी क्रेडिट कार्ड से कितना अलग है, इसमें क्या क्या benefits मिलते हैं, एयरटेल के साथ में ब्रांडिंग होने से कुछ अलग से benefits मिलते हैं या नहीं, और ऐसे जितने भी सवाल हैं आपके इस वीडियो में मैं सबके आंसर करने वाला हूं। So stay tune and let's start this video. But video start करने से पहले दोस्तों, अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो मेरे चैनल को Subscribe कर लीजिए और अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगे तो इसे लाइक ज़रूर करें और अपने दोस्तों के साथ शेयर ज़रूर करें। सो, इस कार्ड में जो सबसे बड़ा बेनिफिट है वो है 25% cashback on all Airtel bill payments and recharges. चाहे वो आपका मोबाइल का बिल हो या फिर प्रीपेड रिचार्ज हो, आपके लैंडलाइन का बिल हो, आपके ब्रॉडबैंड का बिल हो या फिर आपके एयरटेल डीटीएच का बिल हो। बट do remember, ये सब कुछ आपके एयरटेल थैंक्स ऐप से ही होना चाहिए। इस कार्ड में आपको big basket, Swiggy and Zomato के ऊपर टेन परसेंट का cashback मिल जाता है। इसके अलावा यूटिलिटी बिल्स यानी कि आपके वाटर बिल, इलेक्ट्रिसिटी और गैस के बिल पे टेन परसेंट का cashback मिलता है। बट इन सब में शर्त वही है, आपको एयरटेल थैंक्स ऐप यूज़ करना है। इसके अलावा इस कार्ड के साथ काफ़ी सारे पार्टनर रेस्टोरेंट्स जुड़े हुए हैं। अगर आप इन रेस्टोरेंट्स में जाते हैं तो आपको ट्वेंटी परसेंट तक का डिस्काउंट मिल सकता है। इसके अलावा इस कार्ड से अगर आप अपनी गाड़ी में फ्यूल डलवाते हैं तो आपको एक परसेंट सरचार्ज का वेवर भी मिलता है। इसके अलावा डोमेस्टिक एयरपोर्ट के ऊपर आपको चार लाउंज एक्सेस फ्री मिलते हैं पर ईयर। टेक्निकली आपको पर क्वार्टर एक लाउंज एक्सेस मिलता है। लाउंज एक्सेस की लिस्ट आप मेरे स्क्रीन पे देख सकते हैं। इसके अलावा बाकी सारी स्पेंडिंग के ऊपर आपको वन परसेंट तक का cashback मिलता है। और दोस्तों, जितना आपको ये सब अच्छा दिख रहा है उतना ये है नहीं। इन सभी benefits के ऊपर कुछ ना कुछ capping लगी हुई है। चलिए इसको डिटेल में समझते हैं। जो मैंने आपको पहला बेनिफिट बताया यानी कि twenty five percent cashback on all Airtel bill payments and recharges, दोस्तों उस पर capping लगी हुई है। आप मैक्सिमम एक महीने के अंदर सिर्फ तीन सौ रुपये का ही फ़ायदा उठा सकते हैं। जी हाँ दोस्तों, इसके अलावा मैंने जो यूटिलिटी बिल पेमेंट्स के बारे में भी जो बताया था टेन परसेंट cashback, उसमें भी आपको तीन सौ रुपये की capping लगी हुई है, यानी तीन सौ रुपये से ज़्यादा आप बेनिफिट नहीं ले सकते। जोमेटो, स्विगी और बिग बास्केट के ऊपर जो मैंने आपको टेन परसेंट cashback बताया था उसके ऊपर भी capping है अप टू फाइव हंड्रेड रुपीज़। और ये टोटल cashback है, यानी स्विगी, जोमेटो और बिग बास्केट के ऊपर टोटल जितनी भी स्पेंडिंग होगी उन सब के ऊपर मिला करके मैक्सिमम आपको पाँच सौ रुपये तक का ही cashback मिल सकता है, इससे ज़्यादा नहीं मिल सकता। और जो कॉम्प्लीमेंट्री आपको लाउंज एक्सेस मिलते हैं वो तो मैंने आपको बता ही दिया कि वो आपको पर क्वार्टर एक लाउंज एक्सेस मिलता है। जो वन परसेंट सरचार्ज वेवर है फ्यूल के ऊपर, उसमें भी आपको एक रिस्ट्रिक्शन लगी हुई है जिसमें आपको कम से कम फोर हंड्रेड रुपीज़ तक का पेट्रोल लेना ही पड़ेगा, तभी आपको वन परसेंट का सरचार्ज वेवर मिलेगा। अच्छा, जो मैंने आपको लास्ट बेनिफिट बताया था कि एक परसेंट आपको cashback सभी परचेजेस पे मिलेगा, तो दोस्तों उसमें भी कुछ रिस्ट्रिक्शंस हैं। कुछ सर्टेन आइटम्स पे आपको वो वन परसेंट कैशबैक नहीं मिलेगा, वो आप मेरी स्क्रीन पे देख सकते हैं। अब अच्छी बात ये है कि ये जो कैशबैक्स हैं वो आपको किसी पॉइंट्स के फॉर्म में नहीं मिलते हैं। ये जो भी आपको कैशबैक मिलता है वो आपकी स्टेटमेंट में एडजस्ट हो जाते हैं। यानी कि जो बाकी क्रेडिट कार्ड्स में होता है कि पॉइंट्स इकट्ठे हों, उसके बाद आप उसको कन्वर्ट करो किसी रिवॉर्ड में या फिर किसी कैशबैक में, तो वो सब झंझट यहाँ पर नहीं है। डायरेक्टली आपको कैश आपके स्टेटमेंट के अंदर ऐड हो जाता है। इसके अलावा दोस्तों कुछ वेलकम बेनिफिट्स हैं जो मैंने आपको स्टार्टिंग में नहीं बताया, वो मैं आपको बता देता हूँ। जब भी आप इस कार्ड को लेते हो तो आपकी फर्स्ट परचेज के बाद आपको फाइव हंड्रेड रुपीज़ का अमेजोन का वाउचर मिलता है, जिसे आप अपनी शॉपिंग के लिए यूज़ कर सकते हो। तो दोस्तों ये तो हो गई इनके बेनिफिट्स की बात। अब इस कार्ड को अप्लाई कैसे करना है वो भी मैं आपको बता देता हूँ। इसके दो तरीके हैं, या तो आप एयरटेल थैंक्स ऐप पे जा करके इसको अप्लाई कर सकते हैं या फिर एक्सिस बैंक की वेबसाइट पे भी जा करके इसको अप्लाई कर सकते हैं। उसका मैं लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगा। कुछ बेसिक डॉक्यूमेंट्स की रिक्वायरमेंट होगी, जैसे कि पैन कार्ड की फोटोकॉपी, फॉर्म सिक्सटी वगैरह, colour photograph, proof of income, form sixteen, IT return, address proof, ये सब जो बेसिक डॉक्यूमेंट्स हैं वही सब यूज़ होंगे। जनरली ये सारे डॉक्यूमेंट्स आप किसी भी क्रेडिट कार्ड में आपको देने ही पड़ते हैं। डॉक्यूमेंट्स की लिस्ट आप मेरी स्क्रीन पे देख सकते हैं। बाय द वे ये सारी इन्फॉर्मेशन आपको एक्सिस बैंक की वेबसाइट पे भी मिल जाएगी। ये जो डॉक्यूमेंट लिस्ट है ये सिर्फ इंडिकेटिव है, हो सकता है बैंक आपसे कुछ और भी डॉक्यूमेंट्स मांग ले, तो बी प्रिपेयर्ड फॉर दैट. आपके पास एक्सिस बैंक का अकाउंट है या नहीं है इससे कोई फर्क नहीं पड़ता, कोई भी इस कार्ड को अप्लाई कर सकता है। इस कार्ड को लेने के लिए आपको पाँच सौ रुपये की ज्वाइनिंग फी भी देनी पड़ती है और हर साल आपको पाँच सौ रुपये एज ए एनुअल फी भी देनी पड़ती है। पर दोस्तों ये जो ज्वाइनिंग फ़ी है या फिर जो एनुअल फ़ी है ये आपकी वेव ऑफ हो जाती है अगर आपकी एनुअल स्पेंडिंग दो लाख को क्रॉस कर देती है। बात करें लेट पेमेंट चार्जेस की तो पाँच सौ रुपये तक के बिल के ऊपर कोई भी चार्जेस नहीं लगते हैं। पाँच सौ रुपये से पाँच हज़ार रुपये तक के बीच में अगर आपका बिल है तो आपको पाँच सौ रुपये as a late payment charges देने पड़ेंगे। पाँच हज़ार से दस हज़ार रुपये तक का अगर आपका बिल है और आपने ड्यू डेट मिस कर दी है तो आपको साढ़े सात सौ रुपये as a late payment charges देने होंगे। और अगर आपका बिल दस हज़ार रुपये से ज़्यादा है और आप ड्यू डेट मिस कर चुके हैं तो दोस्तों आपको बारह सौ रुपये लेट पेमेंट चार्जेस देने होंगे। फाइनेंस चार्जेस यानी कि किसी भी बड़ी परचेस को अगर आप फाइनेंस करवाना चाहते हैं, उसे ईएमआई पे कन्वर्ट कराना चाहते हैं, तो दोस्तों इसमें फाइनेंस चार्जेस बहुत ज़्यादा हैं, three point six two percent per month, यानी कि अराउंड फिफ्टी टू परसेंट पर ईयर है। तो दोस्तों मैं रिकमेंड करूंगा कि इस कार्ड के ऊपर आप कोई भी बड़ी परचेस फाइनेंस ना ही करवाएं तो बेटर है। इस कार्ड से आप कैश विड्रॉ कर सकते हो, पर दोस्तों मैं रिकमेंड नहीं करूंगा किसी भी क्रेडिट कार्ड से आप कैश विड्रॉ करें, बिकॉज कैश विड्रॉल की जो चार्जेस हैं वो बहुत ज़्यादा हाई होते हैं, इस पर इंटरेस्ट भी बहुत ज़्यादा लगता है। सो आई डोंट रिकमेंड. इसमें अराउंड 2.5% जो है इंटरेस्ट चार्ज लगता है, चाहे आप टाइम पे पे करो या नहीं करो दोस्तों आपको एक्स्ट्रा चार्जेस तो देने ही हैं। So I don't recommend at all कि आप इस कार्ड को यूज़ करो फॉर कैश विड्रॉल। तो दोस्तों आई होप इस कार्ड के बारे में आपको समझ में आ चुका होगा। दोस्तों अगर मेरे ओपिनियन की बात करें तो I don't recommend this credit card at all. मैं कहूँगा कि आप इस कार्ड को अवॉइड करें। मार्केट में इससे बहुत अच्छे अच्छे क्रेडिट कार्ड्स अवेलेबल हैं, आपको ये क्रेडिट कार्ड कैसा लगा मुझे कमेंट्स में ज़रूर बताएं। और अगर आपकी कोई रिकमेंडेशन है, आप कुछ चाहते हैं कि कोई डिफरेंट क्रेडिट कार्ड के बारे में मैं वीडियो बनाऊं तो मुझे कमेंट में वो भी बताएं। सो that's it दोस्तों, आज के लिए इतना ही। और अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी है तो please hit like and share. और अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। See you in next video.